Record button. Zero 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 one.
नमस्कार दोस्तों, संदीप त्रिवेदी आज दिनांक 8 मई 2020 को हाजिर है आप सबके बीच में the story of recording club part 96 लेकर के। आज बड़ा ज़बरदस्त माहौल है दोस्तों रिकॉर्डिंग करने के लिए, क्योंकि मेरे घर में फ़िलहाल सिर्फ मैं ही हूँ। तो बहुत शांत वातावरण, दिमाग बिल्कुल चालू, कहीं से कोई डिस्टरबेंस नहीं। और आज तो वो दिन है साथियों जब पहली बार मैंने मोबाइल ख़रीद करके, अगर आप लोगों ने the story of recording club part 50 सुना था तो उसमें मैंने बहुत तफसील से इस बात को बताया था कि मोबाइल लेते ही मुझे ये दिमाग में जम गई थी बात कि अब आगे की राह इस फ़ोन से ही चलेगी। और उसी दिन मैंने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया, लेकिन उसकी औपचारिक शुरुआत 20 मई 2016 से की गई। तो आज एक तरह से नींव खुदना प्रारंभ हुई और मकान 13 दिन में बन गया, या यूँ कहें किसी किसी की मतलब <laughs> जो मेरा पुराना जो इतिहास था उसकी तेरहवीं हो गई उस दिन। बहरहाल खैर, ये सब तो ऐसे ही। <clears throat> दोस्तों, कहते हैं कि हम अगर अच्छे कार्य करते हैं और अच्छे कार्य का हिस्सा रहते हैं और लगातार कुछ न कुछ नया करने की चाह रखते हैं तो आपके प्रश्नों के उत्तर आपको स्वयं मिलते जाते हैं। मैं अक्सर कहता रहता हूँ हमारे समूह में कि भाई प्रतिक्रिया दीजिए, बात कीजिए, सुझाव दीजिए, शिकायत कीजिए और क्या करना है कीजिए।
Home button.
और इन दिनों तो कुछ ज़्यादा ही कह रहा हूँ कि भाई 20 मई आने वाली है, अब आज से लेकर के 20 मई तक हम सेलिब्रेशंस कर सकते हैं, एक तरह से उत्सव का माहौल कर सकते हैं। हमें बड़े पैमाने पर प्रतिक्रिया देनी चाहिए, ग्रुप में आना चाहिए, अपनी प्रस्तुतियाँ देनी चाहिए, अपनी यादों को साझा करना चाहिए। लेकिन नतीजा ज़ीरो तो नहीं कहूँगा, लेकिन 0.01 तो कह ही सकता हूँ। तो आज ऐसे ही बैठे-बैठे मेरे मन में ख्याल आया, यार बाकी सब बातें तो ठीक है, प्रतिक्रियाएं आएंगी नहीं आएंगी पता नहीं, प्रस्तुतियां तो नहीं ही आएंगी इतना तो मैं जानता हूँ। प्रतिक्रियाएं तो फिर भी एक बार को आ सकती है, प्रस्तुतियां तो वैसे भी शनिवार को कल्चरल इवनिंग में भी ना के बराबर रहती है। तो क्या होगा? बैठे-बैठे अभी शाम को चाय पीते-पीते अचानक दिमाग में, अरे अभी-अभी तो हमने म्यूज़िक कंपटीशन करवाया है और उस म्यूज़िक कंपटीशन में लगभग 150 प्रस्तुतियाँ वो किसके लिए आई हैं भाई? वो रिकॉर्डिंग क्लब के लिए ही तो आई हैं।
तो तुरंत मेरा दिमाग पे क्लिक किया, मैंने कहा चलिए इन्हीं के साथ मनोरंजन किया जाएगा फिर बारह तेरह दिन। खैर, ये तो रही एक सोच की बात, कार्य करने के तरीके की बात और अपने काम को जीने की बात, उस काम के साथ आगे बढ़ने की बात। इसलिए ये छोटा सा अनुभव मुझे साझा आपके साथ करना पड़ा। लेकिन आप लोग सोच रहे होंगे भाई आज भावुकता में बह गया कुछ ज़्यादा ही, बेचारा अंदर से दुखी है लेकिन कह नहीं पा रहा है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। कहानी पर आते हैं। कहानी चल रही थी 2017, महीना था फरवरी का। क्यों? क्योंकि कन्वेंशन की तैयारियाँ जो शुरू हो गई थी और कन्वेंशन की तारीखें भी तय हो चुकी थी 25-26 फरवरी 2017। उसके लिए रजिस्ट्रेशंस भी प्रारंभ हो गए थे, जिसकी अंतिम तिथि थी 20 फरवरी 2017 और 24 फरवरी को सभी साथियों को पहुंचना था। आपको बताया मैंने कि काफ़ी सारे सेशंस पर बात हुई, सेशन सेशंस डिज़ाइन हुए। अभी तो इस कन्वेंशन में बहुत कुछ होना बाकी है भाई, अभी तो ये शुरुआत भर ही कही जा सकती है। दरअसल होता क्या है कि मैं स्वभाव से एक ऐसा व्यक्ति रहा हूँ कि कोशिश करता हूँ कि कोई भी काम करूँ तो यूनिक करूँ, वरना ना करूँ। और जब मेरे मन में ये सपना पलने लगा कि भाई अब किसी कार्यक्रम का हम भी हिस्सा हो सकते हैं, कोई कार्यक्रम हमारे नेतृत्व में भी हो सकता है, एक अलग तरीके के कार्यक्रम की शुरुआत हम हमारे आसपास कर सकते हैं, हमारे क्षेत्र में कर सकते हैं, तो फिर इसका मतलब ये है कि उसमें जो कुछ हो वो अलग होना चाहिए, नया होना चाहिए और कहीं ना कहीं दिल बहलाने के लिए ख्याल अच्छा है गालिब की तर्ज पर पहली बार होना चाहिए। भाई हम मन में यही मान के चलते हैं ना, हम कुछ करते हैं तो कि यार मैंने ही किया होगा, लगता है पहली बार ही हुआ होगा, लेकिन सच्चाई तो कुछ और होती है। तो खैर मेरे साथ भी कुछ कुछ ऐसा ही था। मुझे ये लगता था कि किसी ने देश भर में कुछ किया या नहीं किया उनकी वो जाने, लेकिन हम, हमारी छोटी सी टीम, हम सब मिल करके इस कार्यक्रम को इतना यूनिक बना दें, इतना यूनिक बना दें कि इसकी आवाज़ दूर तक सुनाई दे। तो मैंने एक सत्र का जिक्र किया था आपसे कि उस सत्र को इसलिए रखा गया
Selected home button.
कि किसी संगठन को पनपने का मौका मिल सके, किसी संगठन की नींव पड़ सके, किसी संगठन की शुरुआत हो सके, किसी और संगठन की। और कहीं ना कहीं उस संगठन के बनने में 0.01 परसेंट कहीं अपना भी कुछ छोटा मोटा योगदान भविष्य में कभी नज़र आए। आपको थोड़ा पीछे लिए चलता हूँ, कन्वेंशन की बात करेंगे फिर। साल था 2016, महीना था सितंबर का, 10-12 सितंबर के आसपास की डेट रही होगी, मुझे आज भी याद है वो घटना। हमारे एक सदस्य थे, बड़े सक्रिय सदस्य, सदस्य तो आज भी हैं मगर सक्रिय वे तब थे। रिकॉर्डिंग अजमेर की बात कर रहा हूँ मैं, और कहीं की बात नहीं कर रहा हूँ, और तो वो सक्रिय हो सकते हैं। उनका नाम था भूप सिंह चौधरी, आई मीन नाम है भूप सिंह चौधरी, राजस्थान के कई साथी उनको जानते होंगे। तो एजुकेशन डिपार्टमेंट से संबंधित वे काफ़ी सारी जानकारियाँ ग्रुप में लेकर के आया करते थे, उससे संबंधित बातें किया करते थे, उससे संबंधित सूचनाएँ दिया करते थे। तो ऐसे ही एक दिन पर्सनल चैट पर उनसे बात हो रही थी व्हाट्सएप पर ही। मैंने कहा यार भूप सिंह, तुम इतना आ, करते रहते हो शिक्षा के मामले में, तो कोई इतने सारे शिक्षक संगठन हैं, तो आ, हमारे साथियों का भी एक शिक्षक संगठन बन होना चाहिए अलग से, मतलब शिक्षक संगठनों की तर्ज पर होना चाहिए, जैसे आम शिक्षक संगठन हैं। भाई एनजीओ तो हमारे फील्ड में भी हैं, काम कर रहे हैं, इसलिए एनजीओ बनाने की ज़रूरत नहीं है। ऑलरेडी जो एनजीओ है वो अपना काम बखूबी निभा रहे हैं। ये मैंने उनको सुझाव दिया। जैसे हमारे यहाँ राजस्थान नेत्रहीन सेवा संघ है तो वो अपना काम कर रहा है, लेकिन केवल एक शिक्षक संगठनों की तर्ज पर उनको मैंने कहा कि भाई ऐसा एक संगठन अगर हो तो कैसा रहे, क्योंकि मैं स्वयं टीचर हूँ, वे भी टीचर हैं, तो जाहिर सी बात है हम जब एक ही फील्ड से हैं तो बात तो उसके आसपास की ही करेंगे।
Home button.
भूप सिंह ने कहा यार संदीप जी, सोचता तो मैं भी हूँ बहुत लंबे समय से ऐसा, और मैंने प्रयास भी किया था एक डेढ़ साल पहले, लेकिन वो बात आगे नहीं बढ़ पाई। मैंने कहा नहीं बढ़ पाई तो कोई बात नहीं, आप कोशिश करो, कुछ नहीं तो व्हाट्सएप ग्रुप बना करके ही शुरुआत करो। तो 16 सितंबर 2016 को, अगर तारीख यही है तो मेरे ख्याल से तो यही है, हो सकता है 16 की 17 होगी या 15 होगी, लेकिन जहाँ तक मुझे याद आ रहा है 16 सितंबर ही है। उस दिन उन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप का निर्माण कर दिया।
दृष्टिबाधित शिक्षक संघ या इस तरह से कुछ। तो वो व्हाट्सएप ग्रुप बन गया, उसमें लोग जुड़े, जुड़ते चले गए और आपस में उनकी बातें होने लगी लोगों से कि भाई कैसे करें, क्या करें। तो मेरा तो काम इतना ही था कि मैंने उनको एक बस सुझाव दिया जो कि वो स्वयं उनके मन में भी था। बात वही होती है ना इनिशिएटिव लेने की। तो बहरहाल आज की स्थिति ये है कि वो संगठन बन गया, उस संगठन का रजिस्ट्रेशन हुआ, लेकिन लेकिन जो हमारी बातचीत हुई थी वैसा नहीं, उसमें कुछ परिवर्तनों के साथ अब वो दृष्टिबाधित कार्मिक संघ के नाम से जाना जाता है। यानी शिक्षकों के लिए नहीं है वो, बल्कि वो बाद में और लोग जो उनसे जुड़े होंगे उन्होंने सलाह दी होगी कि हमें शिक्षकों तक सीमित नहीं रहना चाहिए। तो वो अब राजस्थान में जितने भी दृष्टि दिव्यांग कर्मचारी हैं उन सब का वो, यानी जिस भी डिपार्टमेंट में, चाहे वो शिक्षक हो, चाहे वो प्रशासनिक सेवाओं में हो, चाहे वो आ, और किसी क्षेत्र में हो, मतलब राजस्थान राज्य के जो कर्मचारी हैं विभिन्न विभागों के, चाहे वो अकाउंटेंट हों, इस तरह से, तो वो अब दृष्टिबाधित कार्मिक संघ के नाम से वो संगठन आज की तारीख में जाना जाता है। उसका रजिस्ट्रेशन भी है और भूप सिंह उसके आज तक तो अध्यक्ष है। तो मुझे अभी तक इतनी ही जानकारी है। अब ये कहानी तो छोड़ते हैं यहीं, ये तो हुई बात तब से जो ऑन रिकॉर्ड है, इसके पीछे क्या है वो छोड़िए। तो भाई साहब जब कन्वेंशन की बात हो रही थी तो मैंने भूप सिंह को प्रस्ताव रखा, मैंने कहा भाई आ, एक सत्र हम ऐसा भी आयोजित करें जो शिक्षा से संबंधित हो, जिसमें शिक्षा की बातें हों, शिक्षकों की बातें हों, नवाचारों की बातें हों, खासकर शिक्षा विभाग में नवाचार या शिक्षा में नवाचार, इस तरह से। तो इनोवेशंस इन एजुकेशन इस तरह से कुछ हमने डिज़ाइन किया था उस सेशन को, और वो दिन में चार से पाँच बजे तक रखा गया था और वो सेशन बाकायदा हुआ। और भूप सिंह से मैंने कहा भाई आप इसको संबोधित करिए। उन्होंने कहा मैं सर अभी तो बहुत युवा हूँ और मैं तो मेरा इतना अनुभव भी नहीं है। मैंने कहा ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं, क्या दिक्कत है, आप शुरुआत तो कीजिए कहीं से। और मैंने उनको कहा भाई इस बहाने आपका जो ज्ञान है, आपका जो नॉलेज है, वो आपको लोगों को बांटने में मदद मिलेगी और कहीं ना कहीं जो आप संगठन बनाना चाह रहे हैं उसमें कुछ लोगों तक आपको पहुंचने का एक अवसर मिलेगा। इसके माध्यम से एक जगह कुछ लोग आपके जानने वाले एकत्रित हो सकते हैं। तो बहरहाल उन्होंने तैयार वो हो गए, उन्होंने तैयारी भी की, बाकायदा काफ़ी पढ़ा उसके लिए, शाला दर्पण और ये वो जो भी कुछ है मतलब चीज़ें हमारे यहाँ राजस्थान में, वो उन्होंने पढ़ा। क्योंकि आमतौर पर हम लोगों को उस समय तक भी अंदाज़ा नहीं था कि राजस्थान के बाहर भी इतना ये पॉपुलर होगा, इतने लोग आएँगे। रजिस्ट्रेशंस बेशक हो रहे थे, लेकिन अब लोग कितने आ पाएँगे, इस बात में थोड़ा सा हम लोगों को संदेह था। तो <clears throat> अब उसके पीछे मेरे दिमाग में एक पब्लिसिटी गेम भी चल रहा था। एक ईमानदारी की बात है, मैं उसको स्वीकार करता हूँ, उसमें कहीं कोई आ, मुझे कोई दुख नहीं है। वो ये कि मुझे लगा जब भूप सिंह सत्र के लिए तैयारी कर रहे हैं, वे सत्र को संबोधित करेंगे, उनके लिए एक बहुत बड़ा अवसर है, पहला अवसर है इस तरह का। तो ज़ाहिर सी बात है दो पाँच लोग ऐसे भी होंगे जिनसे वो बात करेंगे, भाई आप भी आइए कन्वेंशन में, आप भी रजिस्ट्रेशन करवाइए, वहाँ पर बात करेंगे, बैठेंगे, मिलेंगे। और हुआ भी ठीक ऐसा ही, उन्होंने अपने जानने वालों से भी बात की, उनके मिलने वाले भी कई लोग आए, तो अपना काम तो सफल। अपन चाहते यही थे कि भाई रजिस्ट्रेशंस बढ़ें कि ये इनके इन प्रकार। और जो मैंने एक बात कही थी पिछले ऑडियो में कि भाई हम लोग कोशिश ये कर रहे थे कि अलग-अलग संगठन जो हैं एक मंच पर आ सकें। वो भी एक एक कारण था, उसके पीछे भी यही कारण था कि जो है जब अलग-अलग संगठन आएँगे तो फिर अलग-अलग विचारधाराओं के लोग आएँगे और सब जगह के अपने-अपने लोग जुड़ेंगे। अगर ये प्रयास सफल रहता है तो। खैर, बहरहाल वो सत्र आयोजित हुआ। अब आपको एक सेशन और बताना है, जो भी हमारी नज़र में तो वही बात है जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि दिल बहलाने के लिए ख्याल अच्छा है वाली बात, कि हम लोगों को लगा भाई हम तो पहली बार कर रहे हैं, और हमने टेक्स्ट में भी यही लिखा कि पहली बार दृष्टिबाधितों के किसी कार्यक्रम में योग का सत्र भी होगा। लियो, अब भले ही पहले हुआ हो कि नहीं हुआ हो वो अलग बात है, मेरी जानकारी में तो खैर नहीं था, और बहुत सारे लोगों ने इस बात की तस्दीक भी की कि हाँ जी इस तरह के आयोजनों में तो नहीं होता है। अब ये भी लिखा, अब इसकी कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। अब हमारी टीम में जैसे हम लोग अर्पण जी और मैं तो करीब करीब यूँ समझिए कि आ, आप क्या कहें जय और वीरू की तरह, मतलब बिल्कुल साथ साथ ही रहते थे, तो हम लोग तो बिल्कुल लीड रोल में थे एक तरह से। आ, सूर्य सर, अली, इन सबसे बातचीत होती थी। चूँकि अब प्रतीक भाई का सत्र डिज़ाइन हो गया, प्रतीक भाई से बात होती थी। प्रतीक भाई टेक्नोलॉजी जगत का, सॉफ्टवेयर के फील्ड का एक बहुत बड़ा नाम है, तो उनसे ये भी प्रयास था कि भाई किसी तरीके से हम रिकॉर्डिंग अजमेर का कोई ऐप वेब डिज़ाइन कर सकें।
इस दिन। तो इस बारे में भी कोई घोषणा हो पाए वेबसाइट या ऐप के बारे में तो प्रतीक भाई रेडी हो गए। यानी उसकी भूमिका हमने जनवरी 2017 से ही बनाना शुरू कर दी थी। हालाँकि वो ऐप बाद में हुआ, उसकी भी अलग कहानी वो फिर जब आएगी तब आएगी। लेकिन बहरहाल प्रतीक भाई का भी रोल था अपना, उनका सेशन हो गया था, उन्होंने चाहा था कि भाई मैं भी एक सत्र को संबोधित करना चाहता हूँ। और करीब करीब मतलब सभी तरह के लोगों के सेशंस हो गए थे। चेतन सर का हो गया, दिनेश जी से बात हो गई। हालाँकि अभी तक जो कहानी चल रही है उसमें उनका सत्र का समय निर्धारित हुआ है, सत्र निर्धारित हुआ है, सत्र हुआ नहीं है। तो टेक्नोलॉजी पर बात हो गई। अब हमारे एक मित्र, हमारे एक मित्र हैं शरद त्रिपाठी जयपुर से। अब कहीं ना कहीं अच्छा प्रतीक भाई और शरद भाई बहुत अच्छे मित्र हैं और हम तीनों आपस में मित्र हैं बहुत सालों से। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगा कि शरद भाई का भी कोई सत्र हो तो अच्छा रहे। आ, मैंने कहा भाई अब सत्र की तो कोई गुंजाइश है नहीं। तो फिर शरद भाई ने कहा कि मैं योगा पे कुछ करना चाहता हूँ। उन्होंने क्या नाम दिया था उसको, एरोबिक्स पता नहीं जुम्बा या कुछ और, मतलब जो था वो मैं भूल रहा हूँ, वो एग्जैक्टली जो नेम था वो मुझे याद नहीं आ रहा। लेकिन मैंने कहा यार ये तो बहुत अच्छी बात है, योगा पे अगर होता है तो बड़ी अच्छी बात है। अब उसके लिए स्लॉट दे, देखना पड़ेगा, टाइम बचा नहीं। तो फिर तय ये हुआ कि सुबह छः से सात बजे तक होगा। अच्छा तो चूँकि 25 तारीख को कन्वेंशन स्टार्ट है तो हो कब, क्योंकि 25 तारीख को 9 बजे से तो आप स्टार्ट कर रहे हैं, तो कोई पहला ही प्रोग्राम आप योगा का तो रखेंगे नहीं सुबह छः बजे ही लोगों को बुला लें, क्योंकि उससे पहले 9 बजे तक आपके रजिस्ट्रेशंस भी चल रहे हैं। तो फिर ये तय हुआ कि समापन वाले दिन यानी 26 फरवरी को सुबह छः से सात बजे तक एक घंटे का योगा का सत्र रहेगा। चलिए, तो ये भी तय हो गया। अब कुल मिलाकर के मैंने आपको सभी सत्रों के बारे में बता दिया। अब ये बात कहाँ से आई ये मुझे याद नहीं आ रहा, पता नहीं मुझे। आ, हाँ, मैंने एक बात तो आपको पहले कही थी कि मैं जोधपुर जब गया था तो वहाँ मैंने देखा था एक स्पीकर होता है, एक अध्यक्ष होता है और एक स्पीक एक मॉडरेटर होता है। तो ये दिमाग में मेरे वहाँ से था। फिर हमारी बातचीत के दौरान भी किसी ने कहा भाई कौन स्पीकर होगा, ये होगा जी स्पीकर। तो अब रही बात मॉडरेटर और चेयरमैन की, तो ये सब भी निर्धारित किया गया। जैसे आ, क्योंकि हमारी टीम को ही काम करना था, तो हुआ ये कि सूर्य सर का जैसे सत्र था, पर्सनालिटी डेवलपमेंट वाला। उसमें हम लोगों ने आ, सोचा कि डॉक्टर आकाशदीप अरोड़ा एक बड़ा नाम है राजस्थान में, उन्हें आमंत्रित किया गया इस कन्वेंशन के लिए, वे आए भी, तो उन्हें चेयरमैन बनाया जाए, चूँकि वो आरएएस अधिकारी थे, हैं भी मतलब। और शरद भाई को मैंने कहा आप मॉडरेटर बनिए, क्योंकि आप पर्सनैलिटी वगैरह के बारे में और अच्छी बात कर पाएँगे, आप इस इस विषय को जोड़ पाएँगे। तो शरद भाई मॉडरेटर हुए उसके पर्सनैलिटी डेवलपमेंट सेशन के। फिर जो इंटरेक्शन विद को वर्कर्स था चेतन शर्मा सर वाला, उसमें मॉडरेटर बनाया गया सूर्य सर को। सूर्य सर ने इच्छा जाहिर की कि मैं इसमें मॉडरेटर बन जाता हूँ, तो वे बने। और जो उसके चेयरमैन थे वो हमारे अजमेर के ही सीनियर अकाउंट ऑफिसर हैं मिस्टर के पी सिंह जी, कृष्णपाल सिंह सिसोदिया जी, जिनको बहुत सारे लोग जानते हैं। तो चूँकि वे भी बहुत लंबे समय से एक ऐसे डिपार्टमेंट में जहाँ उनका साइटेड लोगों के साथ उठना बैठना है, तो उन्हें चेयरमैन बनाया गया। और ये सब लिस्टिंग करने के पीछे मैं और अर्पण जी, बस हमारा यही समीकरण था कि भाई कहीं ना कहीं जो है अधिकतम लोगों को हम जोड़ पाएँ किसी भी माध्यम से, चाहे चेयरमैनशिप के माध्यम से, चाहे मॉडरेटिंग के माध्यम से, चाहे कैसे भी। अब हुआ ये कि जो मैंने बताया था ना स्टूडेंट्स की प्रिपरेशन का लेकर, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए अली जिसमें स्पीकर होने वाले थे, उस सेशन के लिए अब दिक्कत ये हुई कि स्पीकर किसको बनाए और मॉडरेटर किसको बनाए, ये समझ में नहीं आया। तो इसका सॉल्यूशन मिला कि भाई तीन लोग हैं इस वक्त जो रिकॉर्डिंग क्लब के लिए ऑडियो तैयार कर रहे हैं, एक अली है, एक अक्षय भाई हैं और एक आ, हमारे गुप्ता साहब, मुकेश जी गुप्ता, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर हैं आजकल कॉलेज में पॉलिटिकल साइंस से। तो फिर आंसर मिला कि ठीक है, इन तीनों को ही ये सत्र दे दिया जाए। अब अक्षय भाई को तो कहा मॉडरेटर, यानी एक तरह से वो शुरुआत करने वाले हो गए। फिर अली स्पीकर और लास्ट में चेयरमैन के रूप में गुप्ता साहब को चेयरमैन बनाया गया, क्योंकि तीनों रिकॉर्डिंग क्लब को अपनी सेवाएँ दे रहे थे ऑडियो लेक्चर्स के माध्यम से, सॉरी रिकॉर्डिंग अजमेर को, बार बार रिकॉर्डिंग क्लब नाम आता है। तो <clears throat> ये कहानी ऐसे तय हुई। फिर जो भूप सिंह वाला सेशन था उसमें हमने चेयरमैन आई थिंक बाहर से किसी को बनाया था, आ, मुझे लगता है जहाँ तक अरविंद जोशी जी को शायद उसमें हमने चेयरमैन बनाया था। उनकी भी एक कहानी है, वो भी सुनाऊंगा। तो अरविंद जी को हमने उसमें चेयरमैन बनाया भूप सिंह वाले सेशन में, और मॉडरेटर किसे बनाया था मैं श्योर नहीं हूँ, मुझे मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन कर्मवीर को बनाया शायद, कर्मवीर सिंह राठौड़। वे जोधपुर से हैं, आप अक्सर कन्वेंशन में उनको मिलते हैं, सुनते हैं। रिकॉर्डिंग क्लब में उनकी आवाज़ हालाँकि कम आती है, लेकिन कर्मवीर सिंह को शायद मुझे जहाँ तक याद आ रहा है। फिर जो बैंकिंग वाला सेशन था, उस पर ज़्यादा बात दरअसल हो, उसके बारे में बाद में बताता हूँ यार, चलो, क्योंकि वही बात है ना, दिमाग में इतनी सारी चीज़ें घूम रही है ना कि कौन सी चीज़ को कैसे बताऊँ, वो बड़ा आ, मामला बड़ा इंटरेस्टिंग सा है। जी तो ये जो सेशन है प्रतीक सॉरी भूप सिंह वाला हो गया। प्रतीक भाई का जो सेशन है उस पर बात करते हैं थोड़ी देर बाद या किसी अगले ऑडियो में शायद। लेकिन एक सेशन और था दोस्तों, फिर अभी देखिए ये रिकॉर्ड करते करते मुझे याद आया। दरअसल ये सेशन क्या था, ये जीके कंपटीशन था। और इसकी भी कहानी है कि एक मित्र हमारे बचपन के साथी, जिनके साथ हमने दृष्टिबाधित जगत में शुरुआत की, पढ़ाई की, एक साथ हर कक्षा में हम लोग रहे, बाद में चल कर के विषय और रास्ते दोनों अलग अलग हो गए, वो बात एक अलग है। लेकिन उस समय ये श्रीमान जी रिकॉर्डिंग अजमेर के लिए जीके के ऑडियो बनाया करते थे, कारण कि वे स्वयं वे स्वयं कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे थे सेकंड ग्रेड के लिए, एग्ज़ाम देने वाले थे आरपीएससी का, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन का। तो उनकी एक तरह से खुद की तैयारी भी हो रही थी और ग्रुप में एक नया सेगमेंट जुड़ गया था, एक नई श्रृंखला शुरू हो गई थी। तो उन्होंने ये इच्छा जताई कि यार इस कन्वेंशन में एक जीके का कंपटीशन भी होना चाहिए। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। अब ये हमारे मित्र थे कपिल कुमार महला। आप लोगों में से कुछ साथी इन्हें जानते होंगे, ज़्यादातर शायद नहीं जानते होंगे, और राजस्थान के तो खैर सभी साथी जानते हैं। तो कपिल कुमार महला ने ये इच्छा जताई कि यार संदीप, हमें जीके कंपटीशन भी आयोजित करना है और मैं उसको आ, मैं उसकी तैयारियां करने के लिए तैयार हूँ, उसमें इनाम भी मैं देने के लिए तैयार हूँ। मैंने कहा इससे बढ़िया और क्या बात हो सकती है भाई, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। फिर मैंने सबसे बात की, अर्पण जी से, टीम से, सारों से, सबने कहा ठीक है, अगर कपिल रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं और कपिल स्वयं उसकी प्रिपरेशन करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। और <clears throat> यहाँ पर तय ये हुआ कि कपिल भाई का ये आइडिया था कि आ, हम एक एक क्वेश्चन पूछेंगे जितने ऑडियंस में लोग हैं उनसे, और आंसर जो देता जाएगा अगर सही उत्तर हुआ तो एक क्वेश्चन पे उसको हंड्रेड रुपीज़ का प्राइज़ मिलेगा और फिर वो दूसरे क्वेश्चन में वो आंसर नहीं दे पाएगा। मैंने कहा ये भी बड़ा यूनिक आइडिया है, अच्छी बात है। तो ऐसे करके एक ये जीके का सेशन तय हुआ और ये शाम को छः से सात बजे तक था। पिछले ऑडियो में मैं बताना भूल गया था आपको, ये शाम को छः से सात बजे तक था दोस्तों, और सात बजे से कल्चरल इवनिंग का टाइम था। मैंने शायद छः या साढ़े छः बोला था। दरअसल प्रतीक भाई का जो सेशन था पाँच बजे से, उसके बाद छः से सात बजे तक ये सेशन था। अब देखिए आप, बड़ा टाइट शेड्यूल दिन भर, डेढ़ दिन है हमारे पास, उस डेढ़ दिन को कवर करना है, ज़्यादातर मतलब मैक्सिमम लोगों को भी उसमें साधना है और कार्यक्रम भी इस तरीके से डिज़ाइन करना है कि एक के बाद एक, एक के बाद एक सब कुछ होता रहे, बड़ा ही फास्ट तरीके से। मतलब मैं भी बोलते बोलते थक गया हूँ। तो <clears throat> रजिस्ट्रेशंस चल रहे हैं, सेशंस डिज़ाइन हो रहे हैं। जब बात आई कि कल्चरल इवनिंग और बैंकिंग वाला सेशन, ये दो बातें आपस में जुड़ी हुई हैं। आ, मैंने तीन या चार फरवरी 2017 को फ़ोन किया मेरे कॉलेज में गुरु रहे, टीचर रहे, डॉक्टर नासिर मोहम्मद मदनी सर को, और उनसे मैंने ये रिक्वेस्ट की कि सर आपको हमारे यहाँ कल्चरल इवनिंग जो हम आयोजित कर रहे हैं इस कार्यक्रम में, उसमें चेयरमैनशिप आपको लेनी है, आप उसके चेयरमैन होंगे। तो ये बात हुई फ़ोन पर। मैंने उनको पूरा कार्यक्रम बताया, कार्यक्रम के बारे में जानकारी दी, कार्यक्रम में क्या होने वाला है, ये वो जो भी है। फिर दिनेश गुजर जी के बारे में भी बताया, उनकी आपस में जान पहचान है, अच्छी है। तो उन्होंने कहा ठीक है। उन्होंने फिर ये भी एक प्रश्न किया कि दिनेश जी आ रहे हैं? मैंने कहा अभी तक तो यही तय है सर। बहरहाल हमारे हिसाब से तो ये भी तय हुआ कि कल्चरल इवनिंग हो और उसमें वे चेयरमैन हो। ये मैंने तीन फरवरी को बात कर ली। तो इस प्रकार ये सारी भूमिकाएँ तय हुई। जो इंट्रोडक्शन सेशन था उसमें none other than Surya sir, Surya sir को ही उसमें एक तरह से चेयरमैन बनाया गया और आदरणीय सुरेंद्र तिवारी सर, चूँकि वे सितंबर 2016 से ही रिकॉर्डिंग अजमेर ग्रुप को हेल्प कर रहे थे प्रति माह, तो उन्हें भी उसमें चेयरमैन बनाया गया। और जो जो भी ऐसे प्रतिष्ठित महनीय मनीषी हमारे साथ जुड़े थे उन सबको मंचासीन किया गया, करने का निर्णय लिया गया। दरअसल अभी तो कन्वेंशन शुरू कहाँ हुआ है, मैं भी भूल जाता हूँ बार बार। बहरहाल आज बहुत बोल चुका, अब सत्र से जुड़ी हुई कुछ बातें और करेंगे। इन तैयारियों के दौरान दोस्तों एक कॉल आया मेरे पास, और जब मैंने कॉल अटेंड किया तो दूसरी तरफ से आवाज़ आई कि मैं एक सेलिब्रिटी हूँ, मैं भी आपके कन्वेंशन में आ रही हूँ, मैंने भी रजिस्ट्रेशन करवाया है, और आपके यहाँ जब मैंने रजिस्ट्रेशन करवाया तो वहाँ से किसी ने मेरा नंबर लिया और मुझे कॉल किया।
Select home button.
मेरा दिमाग इतना तेज था नहीं कि भाई माजरा क्या है मैं समझ सकूं। आप लोग विचार कीजिए, सोचिए, मैं आता हूं अगले ऑडियो में कि ये माजरा था क्या और बाद में किस रूप में ये पटाक्षेप हुआ, ये सब अब मैं सेवन में बताऊंगा, 97 में, और जल्द ही लेकर के आऊँगा 97 भी, क्योंकि काफ़ी जो ऑडियो छूट गए हैं बीच में उनको कंप्लीट करना है। आज इजाज़त दीजिए दोस्तों, मिलते हैं, धन्यवाद, ध्यान रखिएगा अपना।
Recents button. Selected 1753. Record button.